दोस्तों, बिहार में बिहार ग्रामीण सहायता योजना जो है चलाई जा रही है। इस योजना के तहत बिहार के कुछ ऐसे लोग हैं जिनकी डाटा इन्होंने बताया कि 6000 लोगों को 50-50 हज़ार की दर से जो है इसका बेनिफिट दिए जाएंगे। इसका लिस्ट आ चुका है कि किस जिले में कितने लोगों को बेनिफिट मिलेगा, वो भी जानकारी मैं आपको इस video में आपको बताने जा रहा हूँ। इस video को अंत तक देखिए, पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। ऐसे अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे भी इस प्रकार की अपडेट मिल पाएगा। फिलहाल स्क्रीन पर चलकर नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग पूरी जानकारी बताते हैं।
अभी आप देख पा रहे होंगे एक पेपर कटिंग है जिसके माध्यम से इसकी अपडेट दी गई है कि 6000 गरीबों को अपने घर की मरम्मत के लिए मिलेगा 50-50 हज़ार रुपये के जो बेनिफिट है वो दी जाएगी। इसमें बताया गया है कि इन जिले में 150 से भी अधिक जो लाभुक है उनको यहाँ पर चयनित किया गया है, जिसमें देखेंगे बांका है, बेगूसराय है, गोपालगंज है, जहानाबाद है, पश्चिमी चंपारण है तथा सुपौल है, जिसमें दो दो सौ लाभुक को जो है इस योजना के लिए लाभ मिलेगा। इसके अलावा औरंगाबाद, नवादा और पूर्णिया इस जिला में क्या है कि 150 लाभुक जो है चयनित किए गए हैं। पूरी अपडेट क्या है आइए समझते हैं। यहाँ पर बताया गया है कि राज्य के 6000 गरीबों को आवास की मरम्मत के लिए बिहार सरकार 50-50 हज़ार रुपये देगी। देखिए होता क्या है कि ग्रामीण आवास योजना के तहत सरकार पैसा देती है। अब उस पैसा से लोग तो घर बनाते हैं, लेकिन घर मान लीजिए किसी ने 10 साल, 15 साल, 20 साल पहले बनवाया था तो घर में मरम्मत की भी आवश्यकता होती है, घर टूट फूट भी होते हैं, तो उन चीज़ों को लेकर सरकार उन पुराने लोगों को ये बेनिफिट देगा जिनका घर 5 साल, 10 साल, 15 साल पहले बना है और उनका घर मान लीजिए जर्जर हो चुका है, मरम्मत की ज़रूरत है, तो उन्हें 50 हज़ार रुपये की बेनिफिट मिलेगी। अब इसका जो चयन प्रक्रिया है वो पहले ही कर लिया गया है। जो भी आपके जनप्रतिनिधि होंगे, मुखिया, वार्ड पार्षद, पंचायत समिति, इनके द्वारा पहले ही चिन्हित कर कर इसकी डाटा ऑलरेडी विभाग के पास उन्होंने उपलब्ध करवा दिया कि किन लोगों को बेनिफिट मिलेगा, तो ये ध्यान रखिएगा। उसके अलावा इन्होंने बताया कि मुख्यमंत्री ग्रामीण आवास सहायता योजना से इस वर्ष जो है करीब 30 करोड़ रुपए सरकार खर्च कर रही है। इस राशि से जो टूटे फूटे पुराने इंदिरा आवासों की जो मरम्मत कार्य है वो पूरा कराई जाएगी। वित्तीय वर्ष 2024-25 के लिए ग्रामीण विकास विभाग ने जिलावार लक्ष्य तय कर दिया है। एस सी, एस टी व अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लाभुकों को इस योजना का जो लाभ है वो मिलने वाला है। ग्रामीण विकास विभाग के ने राज्य के सभी डी डी सी को पत्र भेजकर इसकी जानकारी दी है। प्रथम किस्त जो मिलेगी उन लोगों को यहाँ पर चालीस हज़ार है और दूसरी किस्त दस हज़ार रुपये की जो है यहाँ पर दिए जाएंगे। लाभुकों को इसका जो बेनिफिट मिलेगा उसके लिए इन्होंने कुछ जिला का नाम बताया है, जैसे नवादा, पूर्वी चंपारण में जो है 400 लोग हैं, दरभंगा, गया, समस्तीपुर, मधुबनी में 300 लोग हैं, इसके अलावा किशनगंज, मधेपुरा, सारण में जो है अढ़ाई सौ लोग हैं, मुंगेर में दो सौ लोग हैं जिनको लाभ मिलना है। इसके अलावा ये कुछ जिला है जहाँ पर लाभुकों की संख्या कम है, जैसे अररिया, भोजपुर, सहरसा, शेखपुरा, सिवान। सबसे कम लाभुक जो है अररिया, भोजपुर, शेखपुरा में 20 है। वही सहरसा और सिवान की बात करें तो 25 लाभुक इसमें चयनित किए गए हैं। वही कैमूर, सीतामढ़ी और वैशाली की बात करें तो 50 लाभुकों को इस योजना का जो लाभ है वो मिलने वाला है। अब कई सारे लोग कहेंगे कि ये तो जिला में बता दिया गया है कि इतने लोगों को बेनिफिट मिलेगा, लेकिन किस जिला में किसको कितना मिलेगा ये जानकारी कैसे पता चलेगा? तो ये जानकारी जो आपके जनप्रतिनिधि है उनके पास ये डाटा आएगी, या हो सकता है ऑनलाइन अगर इसकी डाटा अपलोड होती है तो ये बिहार सरकार का पोर्टल है रूरल डेवलपमेंट का, जहाँ पर ग्रामीण आवास योजना को लेकर जो अपडेट होती है ये लोग देते हैं। यहाँ पर आएंगे तो नीचे में लेटेस्ट न्यूज में देखेंगे कई सारे इन्होंने अपडेट भी दिया है, यहाँ पर भी आपको मिल जाएंगे। यहाँ नहीं मिलेगा तो नीचे आएंगे इम्पोर्टेंट लिंक वाले सेक्शन में एक करिकुलम का एक लिंक मिलता है, आप इस पर क्लिक करेंगे तो अलग अलग डेट का नोटिफिकेशन मिलेगा। जैसे प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत जो स्वीकृत राशि हुई है जिनको लाभ मिला है, लेकिन वैसे लोग अभी तक अपना जो है घर नहीं बनवाया, उनका सूची इन्होंने जारी किया है। तो यहीं पर इसका लिस्ट भी अगर ऑनलाइन आता है तो यहाँ पर आ जाएगा, नहीं तो आप अपने जनप्रतिनिधि जो भी है उनसे भी आप संपर्क कर कर इसकी लिस्ट जो है देख सकते हैं, या पैसा जब मिलेगा तो लिस्ट उनके पास आएगा तो फिर वहाँ से भी आप पता कर सकते हैं। तो ये अपडेट था जिसके बारे में मैंने आपको पूरी जानकारी बताया। आशा और उम्मीद करता हूँ आपने जानकारी को समझा होगा। तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा, ऐसे अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। धन्यवाद, जय हिंद।